हेलो एवरीवन, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल ओजन किचन में आप सबका। तो आज क्या लाई हूँ मैं आप सबके लिए थोड़ा सा हॉट, थोड़ा सा टेस्टी या फिर थोड़ा सा स्पाइसी विंटर स्पेशल पुलाव बनाते हैं, मटर वाला पुलाव और उसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा पनीर, पनीर जो कि ऑप्शनल है। और हाँ, मटर पुलाव बोला है मैंने, ये नहीं कि चावलों में मटर को छील के बस उसमें मटर को डाल दिया जाए और वो मटर पुलाव हो जाता है, बिल्कुल नहीं। मटर पुलाव का मतलब है चावल के दानों के अंदर तक मटर का जो टेस्ट है ना और एकदम उसका जो कलर है ना, बिल्कुल मटर की तरह हल्का हल्का ग्रीन कलर, इतना रच बस जाए मटर का टेस्ट उसमें कि वाकई में वो मटर पुलाव ही हो, है ना। तो चलिए आज हम बनाएँगे बिल्कुल रियल वाला मटर पुलाव और स्टार्ट करते हैं जल्दी से बिना टाइम खराब किए हुए ये रेसिपी। और रेसिपी को स्किप मत कीजिएगा क्योंकि छोटे-छोटे टिप और ट्रिक दूँगी जिससे बनेंगे आपके मटर पुलाव बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसे। एक-एक दाना चावल का खिलावा होता है ना, जिस तरह से शादियों में हम देखते हैं सजे हुए एक-एक दाना खिला हुआ वो कैसे बनेगा, तो ये जो है आप स्किप किए बगैर पूरी रेसिपी को जरूर देखिएगा। चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई भी रेसिपी न्यू वीडियो डालूं तो आप तक उनके नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये मटर पुलाव की यमी सी डिलीशियस सी रेसिपी थोड़े से पनीर के साथ में।
स्टार्ट करते हैं बेसिक इंग्रेडिएंट से। तो यहाँ मैंने बासमती चावल लिए हैं डेढ़ कप और बहुत ही बढ़िया क्वालिटी के। और ये है यहाँ पर मटर जो कि चार से पाँच बड़े वाले चम्मच हैं भर के। और ये लिए हैं मैंने दो ग्रीन चिली, छोटा सा अदरक का टुकड़ा और लंबाई में कटा हुआ ये एक बड़ा सा प्याज। और ये पनीर लिया है मैंने 125 ग्राम और थोड़ा सा फ्रेश कोरिएंडर। तो इन्हीं सब चीज़ों के साथ में मैं बताऊँगी। सबसे पहले हमें चावल को वॉश करके अच्छे से यहाँ पे रख लेना है। बहुत ज़्यादा देर पहले भिगोने की इसे ज़रूरत नहीं है। फिर उसके बाद में मैं चॉप करूँगी। जो हमने मटर लिए हैं ना, उसमें से एक बड़ा चम्मच हम मटर भर के इसमें डालेंगे और इसके साथ ही मैं डालूँगी एक ग्रीन चिली और जो हमने अदरक का टुकड़ा लिया है वो और थोड़ा सा फ्रेश कोरिएंडर। इन सबको मुझे चॉप करना है दरदरा, ना कि हमें पेस्ट बनाना है। तो ये सब मैंने तैयारी यहाँ पे कर ली है और इसके बाद में मैंने चावल भी वॉश करके रख लिए हैं। तो बस अब करेंगे हम गैस के बर्नर को ऑन और रख दी मैंने उस पर चावल बनाने के लिए ये बर्तन। थोड़ा सा खुला मैंने यहाँ पर बर्तन लिया, आप चाहें तो कुकर भी ले सकते हैं और उसके बाद में आप एक ही सीटी चावल में लगाएँगे। तो यहाँ मैंने देसी घी में ये पुलाव बनाने वाली हूँ मैं। तो यहाँ पे मैंने देसी घी भर के डाल दिया है तीन टेबल स्पून और ये जब मेल्ट हो जाएगा तो आई थिंक चार टेबल स्पून तो हो ही जाएगा। और उसके बाद में जब बहुत बढ़िया तरीके से ये गर्म हो जाए तो हमें पनीर को थोड़ा सा इसके अंदर फ्राई करना है। तो सबसे पहले मैंने एक पनीर के पीस को इसमें डाल के देख लिया, घी है तो उछलेगा ही। आप चाहें तो ऑयल का इस्तेमाल भी साथ-साथ कर सकते हैं। बस तो सावधानी से आपको ये काम करना है क्योंकि घी में जब भी हम कुछ फ्राई करते हैं तो ये घी तो इस तरह से बाहर थोड़ा सा उछल ही जाता है। तो हल्का सा आप देखेंगे, हल्का सा बिल्कुल गोल्डन कलर, बहुत हल्का बहुत हल्का जब लगेगा ना हमें कि ये बस इस पनीर के ऊपर हल्का सा एक दो पीस पर कोई गोल्डन कलर आ गया है, इसका मतलब पनीर फ्राई हो गया है और उसे हम बाहर निकाल देंगे। गैस की आंच को मैंने धीमा कर लिया और अब हम डालेंगे इसमें कुछ साबुत गरम मसाले। वन टीस्पून जीरा, पाँच सात डालेंगे हम यहाँ पे काली मिर्च, साबुत काली मिर्च के दाने, दो लौंग, इसके अलावा थोड़ी सी जावित्री, एक कमल फूल और आधी बड़ी इलायची और उसके साथ ही हम डालेंगे यहाँ पे दालचीनी का टुकड़ा और दो तेज पत्ता, छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा। थोड़ा सा मुझे घी कम लग रहा है तो मैं यहाँ पर थोड़े से घी का इस्तेमाल और करूँगी। जैसा कि मैंने कहा कि आप चाहें तो ऑयल भी साथ में डाल सकते हैं। और साथ ही पनीर के क्यूब्स जो हैं वो आप अपनी इच्छा अनुसार जैसे भी आपको पीस करने हैं उसको काट के जिस तरह से मैंने फ्राई किया, आप अपने पसंद के हिसाब से पीसेस लंबाई में, स्क्वायर में ये सब कर सकते हैं। गैस की आंच को मैंने हल्का सा बढ़ा दिया है और क्योंकि हमने थोड़ा सा घी भी अभी और डाला है, बस साबुत मसालों का जैसे ही इसके अंदर फ्लेवर आएगा, हम हमारा जो प्याज है ये वाला कटा हुआ इसको हम डाल देंगे इसके अंदर। और अब रही बात कि प्याज को कितनी देर तक इसे भुनना है, तो प्याज को बहुत ज़्यादा काला या बहुत ज़्यादा लाल नहीं करूँगी, ये पूरी तरह से ट्रांसपेरेंट हो जाए। और इसके प्याज के जो लच्छे हैं ये हमने जिस तरह से लंबाई में काटा है, हल्का हल्का किनारे पे जब आप देखें ना कि अब इस पर कलर आने लगा है, तो बस इतनी ही देर हमें इसे चलाना है। तो लगभग इस प्रोसेस में मुझे मीडियम टू हाई और हाई टू मीडियम आँच करते हुए यहाँ पर मुझे ढाई तीन मिनट से ज़्यादा नहीं लगे और ये काम हो गया। साथ में हम ये हमने एक जो ग्रीन चिली बचा के रखी है उसको भी मैंने यहाँ पर
इसी के साथ में डाल के हमने चला लिया।
अब हम डालेंगे जो हमने मटर, धनिया, अदरक और साथ में हमने एक ग्रीन चिली को जो दरदरा पीस के रखा था वो, ताकि उसे भी थोड़ा सा हम भून लें। देखिए मटर पुलाव का मतलब ये नहीं है कि पुलाव के ऊपर सिर्फ आपको मटर दिखाई दे। जब तक एक एक चावल के दाने के अंदर भी मटर का स्वाद ना चला जाए ना, तो फिर मटर पुलाव किस तरह का है ना। तो इसलिए हमने ये वाला प्रोसेस किया है। और अब जो हमारे साबुत वाले मटर बचे हुए हैं वो हमने डाल दिए और इस तरह से यहाँ पर हमने इसको एक डेढ़ मिनट तक और भुना है। आप देख रहे हैं प्याज का कोई बहुत ज़्यादा कलर नहीं आया, लेकिन वो पूरी तरह से ट्रांसपेरेंट हो गया है। नमक डाल दिया हमने यहाँ पर स्वाद अनुसार। और अब रही बात रेड चिली डालें या ब्लैक पेपर, तो मैंने यहाँ पे काली मिर्च पाउडर का इस्तेमाल किया है इसको तीखा या स्पाइसी करने के लिए, क्योंकि एक चीज बता दूं कि लाल मिर्ची पाउडर डालने से जो हमारा मटर पुलाव का कलर है उसके ऊपर थोड़ा सा इफेक्ट पड़ ही जाएगा। तो हम यहाँ पे काली मिर्ची का इस्तेमाल करेंगे और वैसे ग्रीन चिली भी हमने डाल दी है। तो बहुत ज़्यादा स्पाइसी करना है तो आप बहुत ज़्यादा काली मिर्च पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। पानी डाल दिया हमने अपने चावलों के हिसाब से तो मैंने यहाँ पे डेढ़ कप चावल लिए थे तो मैंने यहाँ पर लगभग ढाई कप पानी जो है वो डाल दिया है। और जैसे ही पानी में उबाल आया, ढक्कन लगा दिया था मैंने, अब हम डाल देंगे यहाँ पे चावल। यहाँ मैं आपको एक राज की बात और बता दूँ कि अगर आप चावल डेढ़ कप ले रहे हैं तो कई लोग आपको बताएँगे कि तीन कप आपको पानी लेना है, लेकिन मैंने यहाँ पे ढाई कप ही पानी लिया है। पहले रेसिपी पे लौटते हैं, मैंने यहाँ पे पनीर और हरा धनिया डाल दिया और इसको लगा दिया मैंने यहाँ पर ढक्कन और इसको रख दिया हमने पकने के लिए। तो जिस तरह से मैंने आपको बताया कि पूरा डबल पानी जो होता है चावलों से, आपको कई लोग बताते हैं वो नहीं लेना है पुलाव बनाते वक्त, क्योंकि उसका रीजन ये है कि जैसे ही आप पानी ड्राई हो जाएगा ना तो आपको लगेगा हल्के हल्के चावल जो है कच्चे हैं, लेकिन ये चावल का कच्चापन हल्का हल्का कैसे जाएगा अब मैं बताती हूँ आपको वो राज जो स्ट्रीट स्टाइल जो हलवाई लोग करते हैं ना वो। तो अब क्या करना है, हमने रख दिया तवा और फुल गैस आंच जो है हमने तेज कर दी। जैसे ही तवा गर्म हो जाएगा ना तो हम यहाँ पर गैस की आंच को बिल्कुल स्लो कर देंगे और इस तरह का ढक्कन लगा देंगे। आप अगर वो आ, जो पहले वाला ढक्कन मैंने लगा रखा था जिसमें होल होता है एयर निकलने के लिए, अगर वो लगाते हैं तो उस होल को आप बंद कर दीजिए और इस पे रख देंगे हम वेट। और अब धीमी आंच पे तवे के ऊपर हम चावलों को 10 मिनट के लिए रखकर भूल जाएँगे। और अब आप देखेंगे आप बिल्कुल भी आपका एक एक दाना चावल का खिला हुआ पुलाव का इस तरह से बनेगा जैसे कि बिल्कुल शादियों में आपको पुलाव मिलता है ना वैसे ही। तो नहीं है ना चावल कच्चे। तो ये एक जो छोटे-छोटे टिप और ट्रिक होते हैं ना, ये आपको तभी पता लगते हैं जब आप रेसिपी के किसी भी रेसिपी के वीडियो को स्किप नहीं करते हैं। बस करना क्या है, मैंने यहाँ पर गैस को बंद करने के बाद भी पाँच मिनट तक ढक्कन नहीं खोला और पाँच मिनट के बाद में हमने यहाँ पर ढक्कन को खोला है और ये देखिए तैयार है हमारा मटर पनीर पुलाव। पनीर ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो ना डालें। सीजनेबल मटर तो बहुत आ रहे हैं इस समय विंटर स्पेशल। तो चलिए फटाफट से बनाइए इस बार मेरी तरह से ये मटर पनीर पुलाव और कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को जाने से पहले लाइक देना ना भूलिएगा। और रेसिपी को लाइक देने के साथ साथ में शेयर जरूर कीजिएगा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में और कमेंट करके बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। चैनल को तो आपने अब तक सब्सक्राइब कर ही लिया होगा, नहीं किया है तो प्लीज चैनल को जाने से पहले लाइक और सब्सक्राइब दोनों ही कीजिएगा। मैं जल्दी मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ में हॉट टेस्टी स्पाइसी स्वाद लेकर। तब तक के लिए गुड बाय।